कोरोना संदिग्द मरीज मिलने से मचा हड़कंप मुरादाबाद के मुणड़ापांडे छेतर निवासी एक महिला को खांसी जुकान की शिकायत पर तीन दिन पूर्व जिला अस्पताल में भर्ती कराने के लिए गईस सेंपल के कोरोना संक्रमित पाए जाने से हड़कंप मच गया है मुरादाबाद स्वास्ते विभाग ने मरीज को इलाज के लिए आईसोलेशन वार्ड में भर्ती करते हुए आगे की कारेवाही शुरू कर दी है भारत सहित सभी देशों में कहर बर्पा रहा कोरोना वाइरस ने आज मुरादाबाद मंडल में भी अपनी आमत दर्ज करा दी है दरसल मुडापांडे छेतर निवासी एक महीला पांच दिन पूर्व फ्रांस से वापस आई थी जिसे खांसी जुकाम की शिकायत पर मुरादाबाद के जिलास पताल में बनाए गए आईसोलेशन वाड में भर्ती करते हुए उसके सैंपल लेकर जांच के लिए अलिगर लैप भेज दिये गए थे आज सुभा रिपोर्ट आने पर मुरादाबाद के स्वास्ते विभाग में उस समय हलकमत मच गया जब उक्त महीला की कोरोना संक्रमित पाई गई सी एमो एसी गर्ग ने बताया कि उक्त मरीज चार दिन पूर्व फ्रांस से लोटी थी और तीम दिन पहले ही इनके सैंपल जांच के लिए भेज दिये गए थे जो पॉजिटिव पाई गए हैं मरीज को आईसोलेट की गई है और वो जिनके भी संपर्क में आए हैं उनकी भी जांच शुरू कर दी गई है कब यह भर्टी हुई जाए अब मुराजबात के सरकारी अस्पताल में ललकी वो परसों बटी किया गया है यह ललकी प्रांस से आई थी और शर्वी दुकाम था तो उसको बटी किया गया है कल सुवह इसका सेंपल बेहा गया था मेडिवर कॉलेज अलीगा उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आज़ी अच्छा तो फिल्हाल लड़की को कहां रख गया तो फिल्हाल लड़की आइस्फोलेशन बाड़ तो इसको परिवारों से भी संपर्द गया है और डिरेक्टी अस इसके संपर्थ में यह आई है सभी लोगों को क्वारेंटाइन में रखा जाएगा क्यों कुछ जाथा क्लेर हुआ है कि कितने लोगों के अधिताय संपर्थ वो एक्सराइज चल रही है अभी एक ज़गन्टा हुआ हुआ है पॉजिटिव आग गया अभी एक्सराइज चल प्राइज यह लड़की फ्रासमें पुटी है ताकर रहे है अभी यह जांकारी कि कितने दिन पहले इसका म्रजववद आना हुआ था यह बांट दिन पहले म्रजवद आना हुआ था यह कि झाल